Hello guys, this is Krishna Vasist again and uh, you are uh, listening to me on your favorite YouTube channel जिसका नाम है tets guru और आज हमेशा की तरह मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ एडवर्ब। आपको पता ही होगा अगर आप मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, फॉलो करते हैं, हम एडवर्ब कर रहे हैं, उसके टाइप्स को डिस्कस कर रहे हैं और आज के वीडियो सेशन में हम करेंगे कंजक्टिव एडवर्ब्स। कंजक्टिव एडवर्ब्स क्या होते हैं, कैसे इसको हम आइडेंटिफाई करें किसी भी सेंटेंस में, सारा डिटेल में पढ़ेंगे। बहुत ही छोटा वीडियो है वीडियो है क्रिस्पी वीडियो होगा। और जल्दी से मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इस चैनल पर आपको सीडीपी के नोट्स भी मिल जाएंगे, child development and pedagogy in form of videos. आप वीडियोस को देख सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, बिकॉज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है फर्दर वीडियोस बनाने के लिए। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैंने आपको बता रखा है कि एडवर्ब क्या होता है। एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनाई हुई है, वहाँ से जाके आप उसको सबको देख सकते हैं, अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। मैं आपको शॉर्ट में बता दूं एडवर्ब क्या होता है। ये हमारे वर्ब के एक्शन को डिफाइन करता है या उसके बारे में एक्स्ट्रा नॉलेज आपको बताता है। एडवर्ब एडजेक्टिव से डिफरेंट है। एडजेक्टिव क्या होता है कि वो प्रोनाउन या नाउन की क्वालिटी बताएगा, लेकिन एडवर्ब जो है हमारे वर्ब के बारे में एक्स्ट्रा नॉलेज, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको देगा। जैसे मैंने बोल दिया आई रन, ठीक है, और अगर मैं ये बोलता हूँ आई रन फास्ट, ठीक है, तो यहाँ पर फास्ट क्या हो जाएगा, एडवर्ब हो जाएगा, क्योंकि मैं कैसा भागता हूँ, मैं तेज़ भागता हूँ। कोई भी एक्शन कैसे हो रहा है, कितनी इंटेंसिटी के साथ हो रहा है, या कब हो रहा है, कहाँ पर हो रहा है, ये इन्फॉर्मेशन हमें एडवर्ब बताता है, ठीक है। तो इससे इसके तकरीबन फाइव टाइप्स हैं ऑलरेडी, सॉरी सिक्स टाइप्स हैं ऑलरेडी, फाइव टाइप्स को हम डिस्कस कर चुके हैं। जैसे कि एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया, एडवर्ब ऑफ डिग्री हो गया, मैनर हो गया। ये कुछ टाइप्स जो मैं आपको बता रहा हूँ ये ऑलरेडी बच्चों हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। लेकिन आज जो है इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कंजक्टिव एडवर्ब्स के बारे में। तो बेसिकली थोड़ा थोड़ा नॉलेज आपको कंजक्शन के बारे में होगा पहले से ही। कंजक्शन क्या होता है, देखो जो कंजक्टिव एडवर्ब है वो कंजक्शन से ही आया है। कंजक्शन क्या होता है, कंजक्शन कनेक्टिंग वर्ड्स होते हैं बेसिकली, कि हमारे जो क्लॉज होते हैं, हमारे सेंटेंस होते हैं इंग्लिश में, उनको जोड़ने का काम करता है। दो सेंटेंस को या दो क्लोज को जोड़ने का काम करता है कंजक्शन, ठीक है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंजक्शन जो है वो कंजक्टिव एडवर्ब्स, जो कंजक्शन होते हैं वो कंजक्टिव एडवर्ब्स भी होते हैं, नहीं, कंजक्टिव एडवर्ब्स आपके डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो देखेंगे अभी।
एक बार देख लेते हैं। Conjunctive adverbs are type of adverb that are use to connect. यहाँ पर देखो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, that are use to connect one clause to another. मतलब एक क्लोज को दूसरे के साथ कनेक्ट करने का काम कौन करता है? कंजक्टिव एडवर्ब्स, ठीक है। Normally conjunction are use to connect the word, that's why these are also called connecting words. ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कनेक्टिंग वर्ड्स इनको क्यों हम कहते हैं। सम कॉमन कंजक्टिव लिखा हुआ है दोस्तों ये, some common conjunctive adverbs are given below. अब कुछ कॉमन कंजक्टिव एडवर्ब्स मैं आपको बताऊंगा। देखो काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं बच्चों, आ, ये आपके सामने लिखे हुए हैं। Meanwhile, anyway, moreover, similarly, also, hence, namely, still, furthermore, however, nevertheless, then, besides, incidentally, next, thereafter. ये कुछ जो है, कुछ तो नहीं, काफ़ी सारे हैं एक्चुअली, इनके अलावा भी बहुत काफ़ी सारे हैं। तो ये जो आप के सामने अभी लिखा हुआ है, जैसे मीन वाइल मैंने बोल दिया, एनीवे मैंने बोल दिया, ये बेसिकली एक कंजक्शन का काम करते हैं, you know close को जोड़ने का काम करते हैं, एक क्लोज को दूसरे के साथ ऐड करने का काम करते हैं। तो इन एडवर्ब्स को हम बेसिकली कंजक्टिव एडवर्ब्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कंजक्टिव एडवर्ब्स। और इनकी एक लिस्ट मैंने यहाँ पर आपको प्रिपेयर करके बना रखी है, आप यहाँ से इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि इनको हम सेंटेंस में किस तरीके से you know recognise करें, आइडेंटिफाई करें। तो दोस्तों मैंने आपको एक चीज़ बताई हुई है कि एडवर्ब्स को आइडेंटिफाई करना किसी भी सेंटेंस में बहुत ही ईजी होता है, बहुत ही ईजी होता है। जैसे मैंने बोल दिया कि I run, suppose करो मैंने बोल दिया ही रन्स, ठीक है, वह भागता है। अब मैंने बोल दिया he runs fastly, he runs fastly. अब यहाँ पर फास्टली क्या है? एडवर्ब हो गया। फास्टली क्या हो गया? एडवर्ब हो गया, क्योंकि ये एक्शन के बारे में, इनकी जो रन्स है उसके बारे में बताया जा रहा है, जो रन है वो कितना इंटेंसिटी के साथ हो रहा है। तो फास्टली यहाँ पे क्या हो गया? एडवर्ब। अगर आप किसी भी सेंटेंस में एडवर्ब को हटा देते हैं तो सेंटेंस का कंप्लीटली मीनिंग निकलता है। ऐसी बात नहीं है कि अगर मैं you know adverb को वहाँ से हटा दूँ तो जो सेंटेंस है वो आपका you know meaningless हो जाता है। नहीं, मीनिंग तो तभी भी आएगा। लेकिन आप हमेशा एक चीज़ को ध्यान रखें कि ये हमारे एक्शन वर्ब, एक्शन वर्ब के बारे में एक्स्ट्रा नॉलेज आपको प्रोवाइड करता है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको देता है, ठीक है। कोई भी एक्शन कहाँ पर कैसे घटित हो रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है। बाकी सारे के सारे जो टाइप्स होते हैं वो इसी you know concept पर चलते हैं। तो पहला जैसे सेंटेंस है देखो, my mobile payments are high, my mobile payments are high, my mobile payments are high, wait a minute, sorry, On the other hand I really enjoy operating such a nice mobile. अब जैसे यहाँ पर देखो ये लिखा हुआ है my mobile payments are high, तो यहाँ पर दोस्तों ये एक सेंटेंस है, दिस इज़ द सेंटेंस, आप देख सकते हैं। I really enjoy operating such a nice mobile, ये एक दूसरा सेंटेंस हो गया, ये एक दूसरा सेंटेंस हो गया। अब इनको कनेक्ट करने का काम कौन कर रहा है, बीच में जो ये बोल्ड लेटर में लिखा हुआ है, ये जो वर्ड है आप कह सकते हो the combination of words on the other hand, यहाँ पर you know conjunctive adverbs का काम कर रहा है, कंजक्टिव एडवर्ब का काम कर रहा है यहाँ पर। अगर यहाँ, अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ऑन द अदर हैंड को आप निकाल दें यहाँ से, क्योंकि ये एडवर्ब है तो इसको आपने निकाल दिया, तो पहला सेंटेंस का मीनिंग निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा, my mobile payments are high, meaningless तो नहीं हुआ। I really enjoy operating such a nice mobile, और इसका भी सेंटेंस का मीनिंग निकल रहा है, तो बीच में बचा कौन, on the other hand. Basically आपको दिख ही जाएगा कि on the other hand is the conjunctive adverb, because you know this adverb is being connect, ये पहले सेंटेंस और दूसरे सेंटेंस को जोड़ने का यहाँ पर काम कर रहा है। ठीक है, क्लियर हो गया पॉइंट आपको। चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो है आपका सेंटेंस वो है, वो क्या कहता है sentence, he is my friend, वह मेरा दोस्त है। ये एक सेंटेंस हो गया completely. Nonetheless I feel like he is taking advantage of me, he is my friend. ठीक है, यहाँ पर एक सेंटेंस हो गया, और सेकंड सेंटेंस यहाँ पर ये वाला होगा, I feel like he is taking advantage of me, मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरा एडवांटेज ले रहा है, वह मेरा फ्रेंड है और मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरा एडवांटेज ले रहा है। तो यहाँ पर जो ननदलेस है, यहाँ पर ये क्या हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, कंजक्टिव एडवर्ब हो गया, because ये पहले सेंटेंस और दूसरे सेंटेंस को कनेक्ट कर रहा है। ठीक है, आप कह सकते हैं पहले क्लोज और दूसरे क्लोज को यहाँ पर ये कनेक्ट करने का काम कर रहा है। तो ननदलेस, ननदलेस क्या हो गया, यहाँ पर कंजक्टिव एडवर्ब हो गया। I think आपको चीज़ें समझ में आ रही है, कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो रहा है। सिंपल सी चीज़ है, एडवर्ब में कोई आपको दिक्कत नहीं होने वाली। ठीक है, next, they wanted to spend the day at the beach, they wanted to spend the day at the beach, it rained so they stayed home. Simple सी बात है, पहला सेंटेंस यहाँ पर पकड़ो, they wanted to spend the day at beach, वो बीच पर अपना दिन बिताना चाहते थे। हालाँकि it rained, सो काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई और उनको घर पे ही रहना पड़ा, वो घर पर ही रहे, घर पर ही रुक गए वो। तो हाउएवर क्या आ गया यहाँ पर, however is the example of conjunctive adverb.
ठीक है, काफ़ी अच्छा सेंटेंस है। देखो, पहला सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस को जोड़ने का यहाँ पे काम कौन कर रहा है? यहाँ पर हावेवर कर रहा है, ठीक है। और मोस्ट ऑफ द टाइम हम इसको यूज़ भी करते हैं, ठीक है। आप दे, आपने देखा होगा जो व्यक्ति ज़्यादा इंग्लिश के में बातें करता है, इंग्लिश में कम्युनिकेट करता है, वो हावेवर का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता है। ऑल दो, ऑल दो भी इज़ वन ऑफ देम, ठीक है। ऑल दो भी एक चीज़ हो गई, हावेवर भी एक चीज़ हो गई, ठीक है। आई थिंक आपको चीज़ें क्लियर हो रही हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। आप सारी वीडियोस को फॉलो करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को, क्योंकि मैंने देखा है कि नॉन सब्सक्राइबर जो व्यूअर्स होते हैं वो मेरे चैनल को ज़्यादा देख रहे हैं, लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आपका एक एक सब्सक्रिप्शन, एक एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है दोस्तों, ठीक है। स्टार्ट करते हैं next sentence. She felt she couldn't tell the truth about what happened, instead she lied. अब यहाँ पर देखो, पहचानो, पहचानो, यहाँ पर ट्राई करो कि यहाँ पर you know कंजक्टिव, यहाँ पे कंजक्शन का काम कौन कर रहा है, you know conjunction adverb का यहाँ पे काम कौन कर रहा है। थोड़ा सा रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करें, आइडेंटिफाई करें। She felt she couldn't tell the truth about what happened, ठीक है, she lied. अब यहाँ पर बीच में कौन है? इंस्टेड। अब यहाँ पर जो इंस्टेड है, यहाँ पर कंजक्शन का काम कर रहा है, यानी कि कंजक्टिव एडवर्ब का काम कर रहा है। तो यहाँ पर इंस्टेड क्या हो गया? कंजक्टिव एडवर्ब हो गया, क्योंकि ये पहले क्लोज को और दूसरे क्लोज को जोड़ रहा है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है दोस्तों, कोई यहाँ पर टेंशन लेने की बात नहीं है। उसके बाद लास्ट एग्जांपल देख लेते हैं, उसके बाद वीडियो को ख़त्म करते हैं जल्दी से। He must do his homework, उसको अपना होमवर्क करना होगा, otherwise he might get a bad grade, उसके काफ़ी you know ख़राब ग्रेड आ सकते हैं। तो अदरवाइज़ यहाँ पर क्या है दोस्तों, अदरवाइज़ यहाँ पर हो गया कंजक्टिव एडवर्ब हो गया, ठीक है। तो दोस्तों सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, वो मैंने आपको बता दिया एक छोटे से वीडियो में। तो एडवर्ब मैंने कवर किया है, उसके टाइप्स के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। एक प्लेलिस्ट बनी हुई है पार्ट ऑफ स्पीच की, वहाँ पर आप उस प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। सीडीपी का नोट्स अगर आप चाहिए, आपको चाहिए आ, या फिर वीडियोस आपको देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट है, एस टेट के क्वेश्चन पेपर्स हैं, सी टेट के क्वेश्चन पेपर हैं, आप एक्सेस कर सकते हैं tets guru चैनल पर। थैंक यू वेरी मच दोस्तों। इसके बाद हम पार्ट ऑफ स्पीच में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को टच करेंगे और उनके टाइप्स को डिस्कस करेंगे। आशा करता हूं कि आपको आज की वीडियो काफ़ी अच्छी लगी है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।